Hello and welcome friends, आइए आज हम C language में समझेंगे कि पावर जो फंक्शन होता है जो कि पहले से बना हुआ है C language में, उसका यूज कैसे करेंगे। तो चलिए सबसे पहले कोड ब्लॉक्स को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से कोड ब्लॉक मैं ओपन करता हूँ। आपके पास जो भी I D E है वो आप यूज कर सकते हैं। आ, हमारे इंडिया में खासतौर पे अभी टर्बो I D ज्यादातर यूज करी जाती है, काफी इंजीनियरिंग कॉलेज में भी काफी यूज होती है ये। ठीक है, मैं यहाँ पे कोड ब्लॉक यूज कर रहा हूँ, तो तरीका सेम ही है। यहाँ से एम्प्टी फाइल में चूज करूंगा और यहाँ पे लिखना होगा हमें हेडर फाइल, तो hash include stdio dot h, ठीक है, और conio dot h header file लिखी जाती है, hash include conio dot h. यहाँ पर एक फंक्शन मैं बना रहा हूं, बना नहीं रहा हूं बल्कि ये पहले से आ, बना बनाया है। तो यहाँ पे एक और हेडर फाइल इंक्लूड करूंगा, hash include math dot h. आपको लिखना होगा मैथ डॉट एच, ये एक हेडर फाइल है और हेडर फाइल की पहचान होती है, यहाँ डॉट एच जो लिखा हुआ है ये हेडर फाइल की पहचान होती है। तो आप कोनियो डॉट एच भी लिखते हैं तो वहां पर भी हेडर फाइल डॉट एच तो लगाई ही जाती है, तो उससे आप पहचान सकते हैं कि ये हेडर फाइल है। अब यहाँ पे मैं लगा रहा हूं इंट मेन, ठीक है, और आप वॉइड मेन यूज कर सकते हैं या सिर्फ मेन फंक्शन भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यहां पर अब हमें क्या देना है, देखिए एक वेरिएबल बनाता हूं इंट ए टाइप का, ठीक है, ए टाइप का हमने वेरिएबल बनाया और ए में ए is equal to मैंने क्या किया, यहां पे एक फंक्शन यूज करूंगा पाव, यानी कि पावर फंक्शन यूज करूंगा मैं, ठीक है, जिसका कीवर्ड होता है पाव, ठीक है। अब यहां पे फाइव कॉमा यहां पे लिखता हूं थ्री, ठीक है, या टू या थ्री कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहां पे लिख दिया हमने। अब हमें क्या करना है, इसको टर्मिनेट करना है और अब प्रिंटफ में इसको प्रिंट करवा करके हम देखते हैं कि हमारा रिजल्ट क्या आता है। तो अभी हमने इंटीजर डेटा टाइप लिया हुआ है, जैसा कि मैं पहले वीडियो में बता चुका हूं कि इंटीजर डेटा टाइप यानी हमें यहाँ पे फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंट डी लिखना होगा। और इंटीजर डेटा टाइप लेने के बाद यहाँ पे थोड़ा गैप क्रिएट कर देता हूं मैं और ए की वैल्यू को करवा देता हूं प्रिंट यहां से, ठीक है। तो यहाँ ए की वैल्यू प्रिंट करवाएंगे हम और यहाँ पे मैं दे देता हूं रिटर्न जीरो, ठीक है, और यहां से ब्रैकेट को करूंगा क्लोज, ठीक है, और यहां से सेव पे क्लिक करता हूं, ठीक है, और इसको सेव करना है। तो यहां पे मैं लिखता हूं P O W pow dot C, dot C लगाना काफी कंपलसरी है आपके लिए, डॉट सी अगर नहीं लगाएंगे तो एरर आएगी। अब हमें क्या करना है, सिंपली चलना है बिल्ड पे और इसको कंपाइल करवाते हैं यहां से। तो देख सकते हैं ये हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसको रन करवाने की बारी है, तो यहां से रन करवा लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इसका जो पावर हमने लगाया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप five to the power three, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है एक सौ पच्चीस, यानी कि पावर कैलकुलेट करने का एक छोटा सा प्रोग्राम हमने लिखा और जिसने ही हमें ये कैलकुलेट करके बता दिया कि इसका पावर हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये छोटा सा प्रोग्राम जो कि header file math dot H के अंदर इंक्लूड करा गया है Pow function को, इसकी जो कोडिंग है ये इसके अंदर इंक्लूड करी गई है, इसकी जो कोडिंग है इसके अंदर इंक्लूड है। तो उम्मीद करता हूं कि ये समझ में आया होगा कि कैसे इस प्रोग्राम को करना है, कैसे बनाना है। वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। Thank you for watching this video.